हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही हल्का, टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बताने वाली हूँ, जो कि सब्जियों से भरपूर होगा। यदि आपके घर में कोई सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते तो इस तरीके से आप इन्हें भरपूर मात्रा में सब्ज़ियाँ खिला सकते हैं। और इस नाश्ते में इतनी सब्जियों का पता भी नहीं चलता है। तो जो भी सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करता, वो भी इसे बड़े चाव से खाएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये नाश्ता पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बटन को भी दबाना ना भूलें। तो चलिए आज की मज़ेदार सूजी और सब्जियों से भरपूर ब्रेकफास्ट की रेसिपी को शुरू करते हैं। सूजी के इस नाश्ते को बनाने के लिए हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हम दो कप सूजी लेंगे। मैंने दो कप सूजी ली है, आप अपने हिसाब से इसकी क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप एक कप भी सूजी ले सकते हैं या फिर तीन कप। मैं यहाँ अपनी फैमिली के हिसाब से इतनी क्वांटिटी में सूजी ले रही हूँ और फिर उसी के हिसाब से सारे इंग्रेडिएंट्स माप कर लेंगे। फिर इसमें हम एक कप दही लेंगे और यहाँ पर मैंने टू टीस्पून नमक ऐड किया है। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले। अब जिस कप से हमने दही लिया था उसी कप को नाप कर मैं इसमें आधा कप पानी डाल दिया है। अब मिला देंगे इसे अच्छे से। जैसे ही दही और सूजी अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसे ढक देंगे और 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी थोड़ा सा फूल जाए। 20 मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर सूजी जो हमारी है वो फूल गई है। अभी इसमें हम और पानी डालेंगे और इसे पतला करेंगे और जैसे हम इडली का घोल बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही घोल बना लेंगे। तो ये जो हमारा बैटर है इसकी कंसिस्टेंसी आप ऐसी रखें। तो दो कप सूजी में मैंने डेढ़ कप पानी का यूज किया है। तो ये बैटर रेडी है। तो अब हम इसमें सब्जियां डाल देंगे। सब्जियों में मैंने एक बारीक काटा हुआ प्याज लिया है, कटे हुए टमाटर, थोड़ी सी शिमला मिर्च, थोड़े से गाजर लिए हैं घिसकर और थोड़े से फ्रेंच बीन। तो हम इन सारी सब्जियों को बैटर में डाल देंगे। इनमें से जो भी सब्जी आपको पसंद ना हो उसे स्किप भी कर सकते हैं और जो भी सब्जी आपको पसंद हो जैसे मटर, फूलगोभी, बंद गोभी वो आप ले सकते हैं। और साथ ही में डालेंगे भर कर बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक टेबलस्पून घिसा हुआ या बारीक कटा हुआ अदरक, चार हरी मिर्च बारीक काट कर लेंगे और एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स लेंगे। चिली फ्लेक्स की जगह आप लाल मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं। हरी मिर्च ऐड किया है तो तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट करें। अब इन सारी सब्जियों को सूजी दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये जो हमारा मिक्सचर है वो रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे सोडा, जिसे हम खाने वाला सोडा या मीठा सोडा भी कहते हैं। तो ये मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच ले रही हूँ। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसके ऊपर, करीब एक टेबल स्पून, ताकि ये बैटर में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। सोडा की जगह आप इसमें एक से इनो भी डाल सकते हैं। सोडा डालने के बाद इसे हमें तुरंत ही पकाना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है। तो चलिए इसे हम पकाने के लिए। तो गैस ऑन करके एक पैन गरम करेंगे और इसमें एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद हम इसमें राई और कुछ कढ़ी पत्ते डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच राई, सरसों के दाने और कढ़ी पत्ता डाल दिया है। आपके पास सफ़ेद तिल हो तो वो भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। इसे डालने से नाश्ता और भी टेस्टी और हेल्दी हो जाएगा। फ़िलहाल अभी मेरे पास नहीं है, ख़त्म हो चुका है, तो आपके पास हो तो डाल सकते हैं। अच्छे से इन दोनों को पकाने के बाद हम ये मिक्सचर डाल देंगे जो हमने बना के रखा है। पूरा एक साथ नहीं डालें, इसे हम चार पार्ट में बनाएंगे। इसके बाद हम इसे ऐसे स्प्रेड कर लेंगे। तो पैन को कवर करके हम इसे पका लेंगे करीब बारह मिनट तक। आप इसे धीमी आंच पे पकाएं ताकि ये हर तरफ से अच्छे से पक जाए। तो पैन को कवर करके इसे हम पका लेंगे। बारह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से ड्राई हो चुका है और साइड से गोल्डन स्पॉट भी दिख रहा है। तो इसे हम पलट देंगे और थोड़ा सा किनारों पर तेल डाल देंगे। और दूसरी साइड से भी इसे अच्छे से पकने देंगे। करीब हम इसे सात मिनट तक और पकाएंगे ढककर लो फ्लेम पर। धीमी आंच पर ही आप इसे पकाएं तभी ये अच्छे से पकेगा। सात मिनट हो चुके हैं तो एक नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये हमारा सूजी का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफास्ट हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो सेम प्रोसेस से हम बाकी के भी नाश्ते तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और थोड़ी सी राई और इसके बाद थोड़े से कड़ी पत्ते डाल देंगे। और जैसे ही तड़का पक जाए तो हम इसमें ये मिक्सचर डाल देंगे। और मिक्सचर डालने के बाद हम इसे स्पून की हेल्प से स्प्रेड कर दें। और इसके बाद हम इसे ढक देंगे और वैसे ही पकाएंगे जैसे हमने पहले वाले को पकाया है। तो ये दूसरा नाश्ता भी तैयार है, इसे भी निकाल लेते हैं।
तो देखा ना आपने, इसे बनाना कितना आसान है। हमने इसमें बहुत सारी सब्ज़ियाँ यूज़ की है, सूजी ली है और तेल का यूज़ बहुत कम किया है। तो चलिए अब मैं इसे आपको काट के दिखाती हूँ। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आजकल के बच्चे तो सब्ज़ी खाते नहीं हैं, तो इसी बहाने खूब सारी सब्ज़ियाँ डालकर आप इस नाश्ते को बना के बच्चों को खिला सकते हैं। तो आप इसे टोमेटो केचप के साथ खाएं या फिर अपने मनपसंद की किसी भी हरी चटनी के साथ। तो ये हमारा नाश्ता जो है वो तैयार है। ये देखिए, देखने में कितना कलरफुल दिख रहा है और ये एकदम सही से पका है। आप देख सकते हैं। आप इसकी थिकनेस इतना ही रखें तो ये बहुत अच्छे से पकेगा। अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा पतला भी बना सकते हैं या फिर अगर मोटा बना रहे हैं तो आप इसे पकने के लिए थोड़ा और समय दें। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने हरी चटनी के साथ इस नाश्ते को सर्व कर रही हूँ। तो ये हमारा मज़ेदार हेल्दी नाश्ता तैयार है। आप इसकी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.